नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार विधानसभा चुनाव ज्यों ज्यों अपने चरम पे पहुंच रहा है त्यों त्यों nitish kumar की एक काफ़ी महत्वाकांक्षी योजना नल जल योजना जो है उस पर भ्रष्टाचार के आरोप लगते जा रहे हैं। कल पटना में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने छापा मारा पटना समेत छः शहरों पे, और सबसे बड़ी बात है कि उसमें दो बड़े व्यवसायी वैसे घरों पर उनके छापे मारे गए जो कि नल जल योजना से संबंधित थे। उनके यहाँ से बड़ी मात्रा में कैश, जेवर और ज़मीन के कागजात मिलते हैं, प्रॉपर्टी के कागजात मिलते हैं। और इसके बाद से ही बिहार की सियासत गर्मा गई है और नल जल योजना पर प्रश्न चिन्ह उठने लगा है। आपको बता दें कि सबसे पहले chirag paswan ने नल जल योजना को भ्रष्टाचार का पिटारा बताया था और ये भी कहा था कि जो भी इस कार्रवाई में, इस भ्रष्टाचार में शामिल हैं, हमारी सरकार बनने के बाद उन्हें जेल में डाला जाएगा। उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar का भी नाम लिया था। तो जैसे ही ये छापेमारी हुई उसके बाद chirag paswan ने अपना बयान दिया है। चलिए सुनते हैं क्या कहा उन्होंने।
चिराग जी, कल नल जल के ठेकेदारों पे छापेमारी हुई है। जो योजना है उनके ठेकेदारों पे छापेमारी हुई है पटना में।
अभी तो अभी तो शुरुआत है ये, अभी तो शुरुआत है। जितने भी ऐसे हैं जो भी सात निश्चय से जुड़ा हुआ है उन सब के यहाँ ना सिर्फ छापेमारी होगी, जांच होगी और सबके ऊपर कार्रवाई होगी। देखिए, सात निश्चय मैं बार बार मैं इस बात को कहता हूँ और इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, बिहार के इतिहास की बिहार के इतिहास की जो सबसे बड़ा घोटाला हुआ होगा तो वो सात निश्चय का घोटाला है और इसकी जांच शत प्रतिशत होनी चाहिए, हंड्रेड परसेंट। अभी तो सोचिए कि जांच से ही इतनी बौखलाहट है, क्यों घबराए हुए नीतीश जी? अभी तो हम लोग सिर्फ जांच की बात कर रहे हैं भैया, कौन सी अभी कुछ कार्रवाई आपके ऊपर हुई है? बट जांच से ही उनकी घबराहट देख लीजिए, जिस तरीके से उनके जदयू के नेताओं के स्वर बदले, जिस तरीके से वो व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप टिप्पणी इन सारी चीज़ों में आ गए, तो कहीं ना कहीं दाल में कुछ ना कुछ तो काला है जिसकी वजह से इतनी घबराहट है जांच के नाम से मुख्यमंत्री।
तो जैसा कि आपने सुना कि chirag paswan का साफ कहना है कि ये तो अभी शुरुआत है, अभी बहुत कुछ होना बाकी है। तो वही इसको लेकर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने भी नीतीश सरकार पर हमला किया है। चलिए सुनते हैं tejashwi yadav ने क्या कहा।
तेजस्वी जी, अब ये तो साफ हो गया कि जो सात निश्चय था उसमें भ्रष्टाचार हुआ है, क्योंकि जल नल योजना में जो ठेकेदार शामिल थे उनके यहाँ छापेमारी भी शुरू हो गई है।
कल नीचे कर दो, नीचे देखिए, बहुत पैमाने पे भ्रष्टाचार हुआ है नीतीश जी के राज में, बीजेपी के राज में। साठ घोटाले जिसको विधानसभा में भी सरकार ने एडमिट किया है, माना है कि घोटाले हुए हैं, उसकी संख्या जो है साठ है घोटालों की, सृजन घोटाले जैसे बड़े बड़े घोटाले। और कुल तिजोरी का, सरकारी तिजोरी में से लगभग तीस हजार करोड़ के भ्रष्टाचार हुए हैं। ये बिहार का पैसा है। और आप लोगों ने भी देखा कई जगह तो फाइलें भी जो हैं इन लोगों ने जलवा दिया, सचिवालय में फाइलें भी जली हैं। अब तो छापे पड़ रहे हैं, लेकिन नीतीश जी के राज में केवल और केवल भ्रष्टाचार बढ़ा है। ब्लॉक चले जाइए, थाने चले जाइए, भ्रष्टाचार बढ़ी।
तो जैसा कि आपने सुना कि tejashwi yadav ने नल जल के अलावा साठ और बड़े घोटालों की चर्चा की और इसके साथ ही साथ ये भी आरोप लगाया कि सरकार ने सरकारी खजाने से तीस हज़ार करोड़ रुपए गैरकानूनी तरीके से निकाला और खर्च किया और उनकी सरकार आने के बाद इन सभी की जांच की जाएगी और दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। तो आपको बताते चले कि नल जल योजना जो कि nitish kumar के लिए काफ़ी एक महत्वाकांक्षी योजना थी और उन्होंने ये भी दावा किया है कि चुनाव जीतने के बाद नल जो सात निश्चय प्रोग्राम जो है उसका दूसरा वर्जन शुरू किया जाएगा। ऐसे में दो जो बिहार के युवा नेता हैं जो कि काफ़ी जोशो खरोश से बिहार की विधानसभा में भाग लिए हुए हैं, उन्होंने nitish kumar के भ्रष्टाचार में शामिल होने का आरोप लगाया है और उनके सबसे प्रमुख योजना सात निश्चय का सबसे प्रमुख नल जल योजना पर उंगली उठाई है और इनकम टैक्स के छापे के बाद उनकी इन बातों को और बल मिल गया है। तो अब देखने वाली बात है कि बिहार विधानसभा के बाकी बचे दो फेज में नल जल योजना का से संबंधित जो भ्रष्टाचार का जो मुद्दा उठा है वो कितना प्रभाव डालता है, क्या nitish kumar इससे निकल पाते हैं या इसका शिकार बन पाते हैं विधानसभा चुनाव में, ये आगे समय बताएगा। लेकिन आप जुड़े रहिए HS BIHAR के साथ, हम चुनाव संबंधित हर एक अपडेट को लेकर आपके पास आते रहेंगे। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल HS BIHAR को Subscribe जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।